इस वक्क की बड़ी खबर आपको बता दे TV9 भारतवर्ष से बोला डौन अतीक एहमद मुझे परशान किया जा रहा है उमेश पाल की हत्या की साज़िश पर अतीक का जवाब सामने आया है मैं तो 6 साल से जेल में बंद हूँ मेरी पत्नी कोट का दर्वाजा खटकटाएगी ये भी अतीक एहमद के उर से कहा गया है साबर्बती जेल से प्रागराज लोटते समय रास्ते में TV9 भारतवर्ष संवधाता विपिन चौबे की अतीक एहमद से खास बातचीत के दरान उसली के तमाम बाते कहीं है अतीक कुछ कहना चाहोगे? आप कुछ कहना चाहोगे? आपको परिशान किया जा रहा है? दर लग रहा है अब? अपने गुनाहों किसा सा मिल रही है? आपने गुनाह नहीं किये हैं सो से जादा मुकदमे हैं आप पर आपने गुनाह किये हैं अदालत पर दे हुआ डर लग रहा है तो ये इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दे टीविनाइन भारत वर्ष के तमाम सवालों के जवाब देते हुए अतीक एहमद ने कहा है कि मुझे परिशान किया जा रहा है उमेश पाल की अत्या कि साज़िश पर अतीक एहमद का ये जवाब मैं तो 6 साल से जेल में बंद हूँ मेरी पत्ती कोट का दर्वाजा खटकटाएगी एक बार फिर से आपको सुन बाते हैं ये खास बात्ची अतीक एहमद मुझे परिशान किया जा रहा है मैं तो 6 साल से जेल में बंद हूँ और मेरी पत्ती कोट का दर्वाजा खटकटाएगी सावरमती जेल से प्रागराज लोटते समय रास्ते में TV9 भारतवर्श समादादा विपिन 24 से अतीक एहमद ने जो तमाम सवाल के जवाब देते वक ये बाते कहीं है मैं तो 6 साल से जेल में बंद हूँ मुझे परिशान किया जा रहा है ये तमाम बाते TV9 के सवालों के जवाब के दरान उसने गई करेंग जढ़ मुझे जवालों के लागा झाम परिशान किया जारते TV9 के जवालों के जवाब के बंद दरान ओलग देलाशाय से बाते है अुरब के जवालों के बाते है करेंग, करेंग, बाते है और दो भाते है